तो आखिरी टी ट्वेंटी मैच में लगा कि श्रीलंकाई टीम शायद जीत दर्ज कर लेगी, लेकिन श्रीलंकाई टीम की कहानी क्या रही है वो बताने के लिए बस दो ही चीज मैं कहना चाहूंगा। पहले मैच में 21 रन पर 7 विकेट निकल गए इनके, मतलब आखिरी के बल्लेबाज श्रीलंका के। उसके बाद दूसरे मैच में 31 रन पर आखिरी के साथ बल्लेबाज निपट गए और तीसरे मैच में श्रीलंकाई टीम ने कुल मिलाकर के देखा जाए तो अपने 27 रन पर 7 विकेट निपटा दिए। और जो मैच श्रीलंका की टीम जीत सकती थी वो मैच श्रीलंकाई टीम टाई करने में सफल हुई, और मैं कहूंगा कि टाई करने में सफल हुई। और उसके बाद फिर सुपर ओवर में क्या हुआ ये बताने की जरूरत नहीं है। भारतीय टीम ने बहुत ही बुरी तरीके से श्रीलंकाई टीम को हरा दिया। 3-0 से टीम इंडिया जो है इस टूर्नामेंट को जीतने में सफल रही है और suryakumar yadav की कैप्टनसी आउटस्टैंडिंग रही है। suryakumar yadav ने जिस तरीके की बातें कही हैं इस टूर्नामेंट को जीतने के बाद में, वो मैं आपको डिटेल में बता देता हूं। सबसे पहले सूर्या ने कहा कि खुशी इस बात को लेकर के नहीं है कि मैं और रिंकू ने कमाल की गेंदबाजी की और आखिरी के 12 गेंदों पर हमने 9 रन नहीं बनने दिए, 9 रन डिफेंड कर दिए। उन्होंने कहा कि उससे ज्यादा खुशी मुझे मिली जब हमारे 5 बल्लेबाज आउट हो गए और उसके बाद जिस तरीके से रियान पराग ने बल्लेबाजी की, जिस तरीके से बल्लेबाजी करते हुए नजर आए थे आपके शुभमन गिल, उससे मुझे बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है क्योंकि ज़्यादातर मैचेस में 200 से ज़्यादा रन आप बना लेते हो, आपके बल्लेबाज जोरदार बैटिंग करते हैं, लेकिन जब लो स्कोरिंग मैच होता है तो उसे भी आपको चलाने की ताकत आप में होनी चाहिए, उस मैच को भी जीतने की ताकत आप में होनी चाहिए। और मैं बहुत खुश हुआ जिस तरीके से हमारे खिलाड़ियों ने प्रदर्शन करके दिखाया है। टीम के बारे में कहा कि बहुत ज़्यादा यूनिटी है इस टीम में, सब एक दूसरे के परफॉर्मेंस को बहुत पसंद करते हैं, एक दूसरे को बहुत ज़्यादा लाइक करते हैं। उन्होंने कहा कि जब मैंने कहा था कि हो सकता है कि आखिरी मैच में मैं कुछ और खिलाड़ियों को मौका दूं, तो बहुत सारे प्लेयर्स खुद आए मेरे पास में कि आप मुझे रेस्ट दे दीजिए ताकि आप दूसरे को मौका दे सकते हैं, तो इसलिए मुझे कोई ज़्यादा सरदर्द हुई नहीं। उन्होंने कहा कि इस टीम में बहुत ज़्यादा बाउंडिंग है, सब एक दूसरे के प्रदर्शन से काफ़ी ज़्यादा खुश नजर आते हैं। लेकिन suryakumar yadav का ये कहना एक तरीके से देखा जाए तो इस टीम को जिस तरीके से उन्होंने डिस्क्राइब किया है सूर्या ने, उन्होंने क्लियर कट ये मैसेज दिया है कि अभी तो शुरुआत है, आगे देखिए क्या-क्या होता है। यानी कि मान करके चले कि suryakumar yadav ने हुंकार भर ली है और यकीनन ये जो कप्तान है वो विश्व विजेता कैप्टन बन सकते हैं। 2026 में भारत में ही वर्ल्ड कप है और उसे suryakumar yadav जीत सकते हैं और इसीलिए मैनेजमेंट ने सूर्या को कप्तान भी बनाया है। 3-0 से सूर्या ने इस टूर्नामेंट को जीता। इससे पहले ऑस्ट्रेलिया को 4-1 से हराया था, साउथ अफ्रीका में 1-1 की बराबरी की थी। तो as a captain suryakumar yadav ने बहुत जबरदस्त तरीके से प्रदर्शन किया है हर टूर्नामेंट में। और उन्होंने अपनी बल्लेबाजी के बारे में भी कहा कि मैं जब बैटिंग करने के लिए आता हूं तो मैं कप्तान के तौर पर नहीं सोचता हूं, मैं एंजॉय करता हूं। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात सूर्या ने कही है कि मैं इस टीम का कैप्टन नहीं बनना चाहता हूं, मैं लीडर बनना चाहता हूं। मैं कैप्टन के नाम से नहीं जाना जाना चाहता हूं, मैं लीडर के तौर पर जाना चाहता हूं, जा, जाना जाना चाहता हूं, ताकि जहां पर सबसे ज्यादा प्रेशर सिचुएशन हो वहां पर मैं आगे से आकर के फ्रंट से लीड कर सकूं और मैं दूसरों को एक तरीके से रास्ता दिखा सकूं। तो ये बहुत अच्छा एक आ, सोच है suryakumar yadav का। पर मैं बहुत खुश हूं जिस तरीके से सूर्या ने कप्तानी की है, gautam gambhir ने जिस तरीके से टीम को चलाया है। और पहले भी मैंने कहा कि देखिए श्रीलंका की टीम है, कमजोर टीम है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि भारतीय टीम से क्रेडिट कम, भारतीय टीम से क्रेडिट लेना चाहिए। भारतीय टीम आउटस्टैंडिंग क्रिकेट खेल रही है और मैं यकीन के साथ कह सकता हूं कि 2026 में ये रिकॉर्ड भी टूटेगा जो आज तक कहा जा रहा है ना कि जो जिस टीम ने आज तक होस्ट किया, जिस देश ने आज तक होस्ट किया टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, वो आज तक जीत नहीं पाई है। मुझे लगता है कि 2026 में ये रिकॉर्ड suryakumar yadav की कप्तानी में टूटेगा और भारत में वर्ल्ड कप होस्ट होगा और भारतीय टीम ही वर्ल्ड कप जीतेगी। आपका क्या कहना है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा।